है अग्धु एक यह फाइफ इस टूडियोज आप सब लोगों का बहुत बहुत सारा स्वागत है आज के इस प्यारे से से सेशन में हम लोग डिसकस करेंगे बेइमान दुकानदार का एक ऐसा कुर्षन जो लगातार कई बार एक्जाम में पूछा गया और स्टुडेंट्स न जबकि कुर्षन था सेकिंड्स का और बेइमान दुकानदार एक ऐसा बर्निंग टॉपिक है जो लगातार हर एक्जाम में चाहें वो रेलवे हो, SSC वे बैंकिंग हो पूछा ही जा रहा है तो आज के बाद ऐसे कुर्षन कभी गलत नहीं होंगे बहुत ध्यान से समझेगा चलते हैं बिना देर की अपने कुर्षन की और तो चलो यह कुर्षन आप लोगों को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है इसको बस एक बार ध्यान से पढ़ लीजिए कि यह कहना क्या चाह रहा है कुर्षन अडिसोनेश डीलर मारकफ दा प्राइज ऑफ इस गुड़्स वाइट विट्वट्टी परसेंट डैट मिन्स उस डीलर ने जो अपनी वस्तुओं का प्राइज है मुल्य है वो बीस परसेंट बढ़ा कर लग दिया अडिफ एडिसकांट एफ 10% टो इसकनोर और अपने गरहकों को 10% कि छूट भी दी बिसाइडस ही ओलसो चीट सबोत है सप्लाइर है इसी के साथ वह क्या चाहिता है जिससे माल खरीत के ला रहा है समान खरीत के ला रहा है उसके साथ भी और अपने जिसको बेच रहा है उसके साथ भी सप्लायर और बायर के साथ दौनों के साथ 100-100 ग्राम की चोरी करता है कब चोरी करता है जब वो 1 किलो ग्राम खरीदता है और 1 किलो ग्राम बेचता है इतनी सी बात कही है अब कहा रहा है find the percentage profit earned by the shop की पर इस तरीके करिष्टन आपको देखने को मिलते है यहां पर इसका मतलब क्या है कि जब 1 किलो ग्राम खरीद के लेकर आ रहा है तब 100 ग्राम चोरा के लेकर आ रहा है मतलब लेकर कितना आ रहा है 1200 ग्राम लेकर आ रहा है ध्यान से समझ ना और जब 1 kg बेचने की बात करता है तब भी 100 ग्राम चुरा लेता है तब जो 900 ग्राम ही वो देता है केलियर है इतनी बात यही पर लॉजिक समझना है आपको 3 तरीके से बेइमानी करी जा सकती है मेजरमेंट 3 तरीके के होते हैं पहला मेजरमेंट है kg में अगर किलो ग्राम में किसी चीज को बेचेगा तब जो चोरी करेगा वो ग्राम में करेगा अगर वो बात करेगा लीटर में तो अगर लीटर में वो चोरी करेगा तो मिली मीटर में मेजर करी जाएगी चोरी ठीक है मिली लीटर में एमेल में उसके बाद अगर बात करते हैं मीटर में कपड़ा मेजर करते समय अगर चोरी करेगा तो एक मीटर मीटर में कपड़ा मेजर करते हैं तो चोरी करेगा वो सेंटी मीटर में करेगा इस तरीके के कुश्टन देखने को मिलते हैं एक किलो ग्राम में एक हजार मीटर एक किलो ग्राम में एक हजार ग्राम एक मीटर में 100 सेंटी मीटर और एक लीटर में एक हजार एमल बस यही ध्यान रखना है हमें कि अगर केजी की बात है तो हजार मानना है लीटर की बात है तो एक हजार मानना है मीटर की बात है तो सौ मानना है क्योंकि सेंटिमीटर है क्या मानना है? सौ तो सौ मानना क्या है? cost price, यहाँ पर बात किस में हो रही है, kg में बात हो रही है क्योंकि 100 grams, तो बात चल लिए kg में, तो हमने यह मान लिया अपने पास से कि 1000 gram, देखो आज के बाद गलत नहीं होगा, ध्यान से समझ लेना 1000 gram का जो cost price है, वो cost price है 1000 रुपे, ऐसा हमने मान लिया, clear मगर जब वो 1000 gram खरीद के लेकर आ रहा है, जैसे ऐसे question बोला, अब उसने 20% बढ़ा के लिख दिया, पहले तो यही बोला है, उसने price कितना लिख दिया, 1200 रुपे लिख दिया, got it, 1200 रुपे price लिखने के बाद, 10% का discount दे रहा है, तो 10% का discount देगा, तो 1200 का 10% 120, तो 1080 रुपे मे इसका selling price मिल गया, अब देखना ध्यान से, अब वो कह रहा है कि उसने खरीदते और बेशते समय 100-100 gram की कर ली चोरी, 100 gram की चोरी खरीदते समय करी इसका मतलब है 1000 रुपे तो उसने 1000 ही दिये, मगर खरीद के कितना लेकर आया है, 1100 gram खरीद के लेकर आया है, क्योंकि 100 gram की चो 1100 gram खरीदा है, ओके, तो बस यही इसमें एक अकिला पॉइंट था इस तरीके के कॉश्चेंस में, तो उसने कुल मिला के खरीदा है 1100 gram क्योंकि 100 gram वो चुरा के लेकर आया, मगर जब बेचने की बात कह रहा है, तो कह रहा है कि 1 kg बेच रहा है, मगर दिया कितना है उसने 900 gram बेचा कितना है, 900 gram, तो देखो यहां से 900 gram का प्राइस पता चला कितना, 1080 रुपे, गॉट इट, 900 gram की वैल्यू एक हजार असी है, मगर उसके पास टोटल क्वांटिटी कितनी थी, 1100 gram थी या नहीं थी, तो बस 900 की वैल्यू अगर 1080 है, तो 1100 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, नाइन से वन टू जीरो टाइम्स, और इसका मल्टिप्लाई करोगे तो एक्स की वैल्यू आगी, 1320, ये मिल गया सेलिंग प्राइस, 1000 रुपे का खरीदा था, इन्वेश्टमेंट हमेशा 1000 ही रहेगा, अगर बात केजी में है तो, और कितने परसंट प्राइस, प्रॉफिट मिल गया, 32 रहा इता, तो आप कितना माल लेना, 1000 मान लेना, और अगर आप मीटर की बात करते हैं, तो आप मान लेना, 100 क्योंकि 100 cm बनाता है 1 meter तो इस तरीके के question गलत करके मत आना कहीं से कहीं तक भी मुझे ये जरूर बता देना कि आपको ये तरीका कैसा लगा और मैं नए किस topic पर question लेकर आऊं ये सारी चीजें आप मुझे comment box में बता देना जिससे कि आप लोगों को मैं और नई से नई चीजें देता चला जाओं अच्छा एक और important चीज आप लोगों के लिए सबसे बड़ी बात ये है कि किस topic में आप लोगों को साथ साथ updated questions और doubt sessions में आप लोगों को कराऊंगा और ये जो batch है वो 10th of January से start हो चुका है अभी दो basic classes गई है बस दो basic classes गई है और आपको अगर कोई भी source unacademy पर access करना है तो आपको जो code use करना है वो code use करना है study 10 क्या code use करना है study 10 और आपको 10% का discount मिल जाएगा ठीक है study 10 telegram group में अगर अभी तक नहीं जुड़े है तो telegram group में जुड़ जाईएगा ये telegram का link है maths by आकाश comment box में मुझे ये जरूर बताईएगा कि आपको ये video कैसी लगी like कर दीजेगा और अपने दोस्तों में share जरूर कर दीजेगा नई video के साथ फिर में हाजिर होंगा तब तक अपना ध्यान रखिए God bless you and thank you